आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, GST हो या INCOME TAX हो, बोगस ITC के NOTICE हर किसी को आ रहे हैं। ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं होगा जिसके पास ऐसा कोई ना कोई क्लाइंट ना हो जिस पर बोगस ITC के NOTICE ना आ रहे हो। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर अगर हम बात करते हैं बोगस ITC की या अगर हम बात करते हैं फेक इनवॉइसेस की, तो इसका सॉल्यूशन क्या है, क्या रिलीफ मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ हाई कोर्ट की जजमेंट के बारे में बताना चाहूँगा और ये बताना चाहूँगा कि भाई आपको Reply कैसे देना है। अगर आपको NOTICE आ जाए तब क्या Reply देना है, अगर आपको कोई सम्मन आ जाए, सम्मन में आपसे बोल दे कि भाई इंक्वायरी चल रही है, हमें आपका ITC बोगस लग रहा है, तो क्या Reply देना है, ये सारा का सारा इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। तो इसके लिए जो सबसे पहली जजमेंट है वो हमारी है कलकत्ता हाई कोर्ट की संचिता कुंदू के केस में। ये वाली जो जजमेंट है इसे हर Reply में आप यूज़ करें, क्योंकि इस जजमेंट में हाई कोर्ट ने ये क्लियर बोला है, हाई कोर्ट ने ये क्लियर बोला है कि भाई अगर हमने ITC ले लिया और ITC लेने के बाद लेट सपोज आपको पास जो NOTICE आ रहे होंगे वो सत्रह अट्ठारह के आ रहे होंगे, अट्ठारह उन्नीस के आ रहे होंगे, उन्नीस बीस के आ रहे होंगे, ये आपको नोटिस आ रहे हैं ज़्यादातर। अब इस वाले केसेस में क्या हो रखा है कि जिन लोगों से आपने ITC लिया था उनके रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो चुके हैं, ठीक है जी, उनके रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट ने कैंसिल कर दिए। अब जब आप डिपार्टमेंट के पास जाते हो तो डिपार्टमेंट आपसे यही कहता है, चाहे आप सम्मन में जाओ, आप किसी भी चीज़ में जाओ, तो डिपार्टमेंट आपसे ये कहता है कि भाई हमने ए बी सी डी इन लोगों के यहाँ पर गए थे, ये हमें नहीं मिले, इनके रजिस्ट्रेशन कैंसिल है, तो आप हमें GST जमा करो, साथ में इंटरेस्ट भी दो, पेनल्टी भी दो। सेम INCOME TAX का जब NOTICE आता है, INCOME TAX वाले भी ये कहते हैं कि भाई ये वाली जो परचेज है आपकी बोगस है और हम इसे एडिशन कर दे रहे हैं। अब क्वेश्चन है सर क्या करें, तो पहले मैं GST की बात करता हूँ। तो जब हम GST की बात करेंगे तो GST में जो ये कलकत्ता हाई कोर्ट की जजमेंट है, इन्होंने ये क्लियरली इसमें मेंशन करा है कि भाई अगर किसी सप्लायर का जिससे तुमने परचेज करा है अगर उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाता है, चाहे वो बैक डेट कैंसिल हो जाए, चाहे कैसे भी कैंसिल हो जाए, लेकिन जिस पीरियड में तुमने परचेज करा उस पीरियड में तो वो बोगस नहीं था, उस पीरियड में तो वो एग्जिस्टेंट था, और सप्लायर और रिसिपिएंट के बीच में अगर आपसी मिली भगत नहीं है तो आपको वो ITC मिलेगा। तो ये तो सर हो गई एक जजमेंट हम लिख के दे देते हैं, लेकिन डिपार्टमेंट हमारी बात नहीं मानता। तो भाई आपकी बात अगर डिपार्टमेंट नहीं मानता है तो हमने क्या करा है, 8 जनवरी संडे को 11 बजे से 1 बजे तक एक स्पेशल वेबिनार इसी टॉपिक पे रख दिया कि भाई अगर आपको बोकस ITC या बोकस क्रेडिट के NOTICE आते हैं तो आपको क्या करना है GST में, और अगर INCOME TAX में ऐसा कुछ आ रहा है तो INCOME TAX में क्या करना है। INCOME TAX में हमारे जो स्पीकर होंगे वो सीए नितिन कन्वर जी होंगे जो डायरेक्ट टैक्स में एक्सपर्ट है। इसी तरीके से हमने क्या करा है, बजट आपको पता है फरवरी में आ जाएगा तो एक सेशन हमने बजट पे रख दिया। आपको पता है कि आजकल क्या है ना, जोहो बुक्स के क्लाइंट आ रहे हैं एक दो, तो हमने एक सेशन जोहो बुक्स पे रख दिया जिसमें हमारे स्पीकर रहेंगे सीए कुणाल कुमार जी। इसके अलावा Balance Sheet कैसे फाइनल करें उसमें स्पीकर रहेंगे सीए सेल उप्पल जी। तो अपकमिंग वेबिनार्स बहुत हो रहे हैं, तो अगर आप इस वेबिनार्स में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आप या तो वेबिनार की एनुअल मेंबरशिप ले लें, एक ही बार सारे की फीस दे दे जो कि बहुत ही डिस्काउंटेड रेट है, और आपको सारे वेबिनार करने को मिलेंगे। पूरे साल में 30 40 50 वेबिनार करेंगे जहां पर हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर हम बात कर रहे थे हाई कोर्ट के इस केस की। तो जब हम हाई कोर्ट के इस केस के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर हमारे फेवर में डिसीजन है, और सेम डिसीजन आप एक नोट कर लो ब्राइट स्टार प्लास्टिक के केस में है, ठीक है, वो भी हमारे फेवर में है। तो अगर हम इन सारे हाई कोर्ट के डिसीजंस को देखें, यहाँ पर एक केस लो और है एलजीडब्ल्यू इंडस्ट्रीज लिमिटेड का। तो जब भी आप कभी NOTICE का Reply बनाएं, जब भी कभी अपने समन का Reply बनाएं, तो इन हाई कोर्ट के केसेस को आप अपने Reply में जरूर मेंशन करें। आप ये चेक करें किसके फैक्ट्स आपसे मैच करते हैं। देखिए हम बात उसकी नहीं कर रहे कि जो बिल्कुल ही फेक इनवॉइसेस है, लेकिन अगर आपके जेन्युइन इनवॉइसेस है और उसे डिपार्टमेंट फेक कहता है, तो यहाँ पर इन्होंने लिखा है कि जहाँ पर आपकी ट्रांजैक्शन, अब इन चीज़ों को नोट कर ले कि जहाँ पर आपकी ट्रांजैक्शन के आपके पास इनवॉइस है, ठीक है ना, और आपने उनकी पेमेंट बैंकिंग चैनल से करी है अलोंग विद GST. आपने उनकी पेमेंट कहाँ से करी है कि आपने उनकी पेमेंट बैंकिंग चैनल से करी है अलोंग विद GST, और आपका और सप्लायर का कोई भी मिली भगत नहीं है, तो इस वाले केसेस में आपकी ट्रांजैक्शन जेन्युइन है, क्योंकि आपने उसे सपोर्ट कर रखा है वैलिड डॉक्यूमेंट से। तो सिर्फ सप्लायर का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाएगा या वो सप्लायर अब नॉन एग्जिस्टेंस है, नॉट ट्रेसेबल है, तो सिर्फ इस बेस पे आपका रजिस्ट्रेशन ना तो कैंसिल किया जा सकता, ना ही आपके ITC को बोकस बोला जा सकता। अभी हो क्या रहा है, आपको समन आता है, समन में जाकर वो कहते हैं यहीं पर केस क्लोज कर दो, आप 2 लाख 5 लाख 10 लाख रुपए जमा कर दो और हम आपका केस यहीं क्लोज कर देंगे। वो NOTICE भी नहीं देना चाहते, वो समन पे ही टैक्स जमा करना चाहते हैं। तो ये जो हमारा वेबिनार होने वाला है, इसमें हम बताएंगे कि समन पे टैक्स लिया जा सकता है या नहीं लिया जा सकता, क्या आपको समन के बेस पे टैक्स जमा करना है या नहीं करना है, क्योंकि ये आज की डेट में सिरदर्द बना हुआ है। तो यहाँ पर वेरियस हाई कोर्ट्स है और सुप्रीम कोर्ट्स की जजमेंट है, हम सारी की सारी कवर करेंगे। तो ऐसे केसेस में अगर आपके डॉक्यूमेंट्स अच्छे हैं, ठीक है ना, इनवॉइसेस है, आपने टैक्स की पेमेंट कर रखी है, पेमेंट है बैंकिंग चैनल से, अगर आपने पेमेंट ही नहीं कर रखी तो वो एक अलग इशू है, वहां पर चेक किया जाएगा कि आपने पेमेंट नहीं कर रखी, 180 डेज वाली कंडीशन सेटिस्फाई नहीं है। लेकिन बहुत सारे केसेस में जो NOTICE आया है या जो आपको ऑर्डर आया है, आप उसे चैलेंज कर सकते हैं और आप उसे फाइट कर सकते हैं, और ये फैक्ट टू फैक्ट बेसिस पर डिपेंड करेगा कि आप उसमें जीत पाएंगे या नहीं। तो इसलिए आप ये जो वेबिनार है अपकमिंग, आप इसे ज़रूर ज्वाइन करें। और ये जो मैंने आपको 3 हाई कोर्ट की जजमेंट्स बताई हैं, आप इन्हें ज़रूर इसमें अप्लाई करें, तो इससे आपको पॉजिटिव रिजल्ट्स देखने को मिलेगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। और हाँ, जनवरी की मैगजीन आपको मेल कर दी गई है, ठीक है, प्रिंटिंग कॉपी हम कल डिस्पैच कर देंगे तो जल्दी आपको मिल जाएगी। तो मैगजीन भी हमें पढ़ के बताइएगा आपको कैसी लगी। पूरे GST काउंसिल को, सारे के सारे सर्कुलर्स को, जो इस बार सारी अपडेशन थी हमने इस बार की मैगजीन में कवर अप करके आपको दी है। तो पूरे 32 पेज की मैगजीन का कंटेंट आप एक बार पढ़िएगा और हमें बताइएगा आपको कैसी लगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.